प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं ग्रंथालयों और सूचना केंद्रों के प्रकार के बारे में। पिछले पार्ट में हमने पढ़ा कि ग्रंथालय की आवश्यकता जो है वो हमारे समाज में किस-किस तरीके से होती है, ग्रंथालय का क्या महत्व है समाज के लिए और ग्रंथालय के जो कार्य हैं वह वह समाज में किस तरीके से आर्थिक, सांस्कृतिक और शैक्षिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। अगर आप देखें तो ग्रंथालय लोगों की साक्षरता में वृद्धि करता है। ग्रंथालय को सेवाओं से लोगों को ज्ञान और कौशल व उत्पादकता में सकारात्मक वृद्धि कराता है, जिसके कारण किसी भी एक राष्ट्र के विकास में एक ग्रंथालय का बहुत ही बड़ा रोल होता है। अगर आप संसार में देखें, ग्रंथालय कई प्रकार के होते हैं और जैसे कि हम इस आज के पाठ में विभिन्न प्रकार के ग्रंथालयों के बारे में चर्चा करेंगे। आज इस पाठ में जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसका मेन उद्देश्य है ग्रंथालयों के प्रकार की पहचान करना कि कितने तरह के जो ग्रंथालय हैं वो होते हैं, जैसे कि सार्वजनिक ग्रंथालय जिसके बारे में हम अभी आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके बाद शैक्षिक, विशिष्ट और राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है वो हमारे आज के समय में उपलब्ध हैं। इसके अलावा हम ग्रंथालय वर्गीकरण के मानकों के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और इसमें हम प्रत्येक प्रकार के ग्रंथालयों के उद्देश्यों, कार्यों और सेवाओं का वर्णन जो है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और इस पार्ट में हम आज शैक्षिक और सार्वजनिक ग्रंथालयों के विभिन्न स्तरों के बारे में भी जानेंगे कि शैक्षिक और सार्वजनिक ग्रंथालय जो है वो किस-किस प्रकार के जो है होते हैं। इसके बाद हम प्रत्येक प्रकार के ग्रंथालय के उदाहरण दे सकने में भी सक्षम होंगे। तो शिक्षार्थियों, आज जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्रंथालय के चार प्रकार होते हैं। पहला जो है वो शैक्षिक ग्रंथालय होता है जो कि शिक्षा संस्थानों से जुड़ा होता है। दूसरा जो है सार्वजनिक ग्रंथालय होता है जिसको हम पब्लिक लाइब्रेरी के नाम से जानते हैं, जिसको कि किसी भी देश की सरकार जो है किसी एक कानून के अंतर्गत बनाती है। इसके अलावा विशिष्ट, जिसको कि हम स्पेशल लाइब्रेरी के नाम से जानते हैं, स्पेशल लाइब्रेरीज या फिर विशिष्ट ग्रंथालय कुछ इस तरीके के ग्रंथालय होते हैं जो कि कुछ स्पेशलाइज्ड स्पेशल इंस्टीट्यूशंस जो कि रिसर्च और डेवलपमेंट में किसी एक देश में या किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर डेवलपमेंट करते हैं, उस अपने इंस्टीट्यूट के साथ बनाए जाते हैं। इसके बाद राष्ट्रीय पुस्तकालय होते हैं जो कि चौथे तरीके के पुस्तकालय हैं। और एक्चुअली में राष्ट्रीय पुस्तकालय की अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय पुस्तकालय जो है वो एक राष्ट्र के द्वारा बनाए जाते हैं। किसी एक देश में एक या तो एक या एक से ज़्यादा राष्ट्रीय पुस्तकालय हो सकते हैं और वो पुस्तकालय जो है बेसिकली किसी एक देश में प्रिंट होने वाले, पब्लिश होने वाले जितने भी लिटरेचर है, जितना भी सामग्री है, प्रिंट सामग्री या फिर नॉन प्रिंट सामग्री, उसको हम अपने पास रखने के लिए या उसको संग्रह करने के लिए इस तरीके के ग्रंथालयों को बनाया जाता है। तो आइए आज हम सबसे पहले जो है सार्वजनिक ग्रंथालय के बारे में चर्चा करते हैं। एक्चुअली अगर हम सार्वजनिक, जैसे कि आप नाम से ही जान रहे हैं कि सार्वजनिक मतलब पब्लिक, ये एक इस तरीके का ग्रंथालय होता है जो सभी जनता के लिए, सभी पब्लिक के लिए ये खोला जाता है और इसको किसी ना किसी किसी ना किसी एक्ट या किसी ना किसी कानून या किसी ना किसी लॉ के अंदर इसको खोला जाता है। अगर सार्वजनिक ग्रंथालय की बात करें तो ये एक सामाजिक संस्था है और यह समाज के कल्याण में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अगर आप सार्वजनिक ग्रंथालय के विकास के लिए चर्चा करें तो इसके बहुत सारे कारक हैं, जैसे कि अगर सार्वजनिक ग्रंथालय को खोलने का जो प्रमुख उद्देश्य है वो जनता को ज्ञान के लिए प्रेरित करना है, ताकि वो अपने रोज की जो कार्यविधि है, कार्य प्रणाली है, उसमें सक्षमता प्राप्त करने के लिए ज्ञान की प्राप्ति करें। इसके अलावा स्वयं शिक्षा के माध्यम से साक्षरता का स्तर सुधारने के लिए भी सार्वजनिक ग्रंथालय का बहुत ही बड़ा रोल होता है। जैसे कि स्वयं शिक्षा मतलब सेल्फ लर्निंग, क्योंकि आप जानते हैं कि बहुत सारे, जैसे कि national institute of open schooling की अगर हम बात करें तो ये सेल्फ लर्निंग को जो है बढ़ावा देता है और सेल्फ लर्निंग के लिए आप जो है में एनरोल कर सकते हैं। और इसी तरीके से जो सार्वजनिक विद्यालय है, जैसे कि किसी भी सेल्फ लर्निंग के लिए या स्वयं शिक्षा के लिए एनरोल किसी भी भारत के किसी भी कोने से करा सकते हैं, या मैं कहना चाहूँगा कि संसार के किसी भी कोने से करा सकते हैं, तो उस तरीके से आपको वहाँ की पढ़ाई को पूरा करने के लिए सार्वजनिक ग्रंथालय के बहुत बड़ा अपना एक योगदान होता है। इसके बाद सूचना प्रसार केंद्र के रूप में भी, इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन के रूप में भी सार्वजनिक ग्रंथालय का बहुत बड़ा रोल होता है। क्योंकि आप जैसे देखेंगे कि अगर आपको कोई कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए और आप किसी इंस्टीट्यूशन से या फिर आप किसी इंस्टीट्यूशन या फिर किसी एक ऑर्गेनाइजेशन से आप जुड़े नहीं हुए हैं और आपको सूचना चाहिए, तो सार्वजनिक ग्रंथालय जो है उसका एक बहुत ही बड़ा रोल होता है एक आम इंसान की ज़िंदगी में। इसके अलावा आप देखेंगे कि सार्वजनिक ग्रंथालय जो है जीवन भर सीखने की आवश्यकता के केंद्र के रूप में भी बहुत ही ज़्यादा रूप से माना जाता है, क्योंकि आप कभी भी किसी भी उम्र में आप कुछ पढ़ना चाह रहे हैं तो उस केस में अगर आपके घर के पास में या आपके रीच में कोई अगर सार्वजनिक ग्रंथालय है तो आप बहुत आसानी से वहाँ पहुँच सकते हैं। इसके अलावा ये एक समुदाय का बौद्धिक केंद्र बनाने के लिए भी ये काम आता है। इसके अलावा मनोरंजन केंद्र के रूप में भी काम आता है, क्योंकि बहुत सारी पत्रिकाएं होती हैं जिसको मनोरंजन के लिए जनता जो है पढ़ना पसंद करती है, इसलिए सार्वजनिक ग्रंथालय जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। इसके अलावा सार्वजनिक ग्रंथालय जो है विज्ञान व प्रौद्योगिक क्षेत्र में प्रगति के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। तो अगर हम देखें इतने सारे तथ्यों के बिहाफ पर कि सार्वजनिक ग्रंथालय होता क्या है, तो हम नतीजे पर पहुंचेंगे कि सार्वजनिक ग्रंथालय जो है वो एक गैर लाभ के ग्रंथालय है, क्योंकि उसमें कोई प्रॉफिट मेकिंग के लिए नहीं, इवन नॉन प्रॉफिट मेकिंग के लिए इसको बनाया जाता है। और जिसकी स्थापना, जिसको जिसको कि बनाया जाता है जनता के उपयोग के लिए, और जनता के उपयोग के लिए कैसे बनाया जाता है, जनता की निधि द्वारा, जैसे कि जनता के ही पैसों के द्वारा। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं सार्वजनिक ग्रंथालय जो है जनता के द्वारा, जनता के हित के लिए, जनता के लिए संचालित होते हैं। और यहाँ प्रत्येक नागरिक जो है बिना किसी भेदभाव के, जैसे कि जन्म, जाति, रंग, लिंग, समाज, आर्थिक और शैक्षिक स्तर के निःशुल्क सेवा प्रदान करने के लिए सार्वजनिक ग्रंथालयों को खोला जाता है। आमतौर पर अगर आप देखेंगे कि सभी प्रकार के ग्रंथालयों को पाँच उद्देश्य होते हैं, जिससे कि शिक्षा, एजुकेशन के लिए, सूचना मतलब इंफॉर्मेशन के लिए, मनोरंजन मतलब एंटरटेनमेंट के लिए, सौंदर्य प्रशंसा और अनुसंधान मतलब रिसर्च के लिए। तो इसके लिए अगर आप उदाहरण अगर हम देखते हैं तो शैक्षिक ग्रंथालय जो है उसका जो मुख्य उपयोग है वो तो शिक्षा के लिए होता है या फिर रिसर्च के लिए होता है। और विशिष्ट ग्रंथालय जो है, जैसे कि हमने अभी शुरुआत में बताया था, विशिष्ट या फिर स्पेशल ग्रंथालय जो है उसका जो इस्तेमाल है वो स्पेशल रिसर्च या हाई लेवल के रिसर्च के लिए किया जाता है। और लेकिन मगर अगर आप सभी चीज़ों को देखें, सार्वजनिक ग्रंथालय एक इस तरीके का पुस्तकालय है जिसका प्रयोग शिक्षा के लिए भी किया जाता है, उसका प्रयोग हायर एजुकेशन के लिए भी किया जाता है, उसका रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए भी इस सार्वजनिक ग्रंथालय का प्रयोग किया जाता है। तो ये सार्वजनिक ग्रंथालय का जो कॉन्सेप्ट है ये आया कहाँ से? देखिए, अगर आप इसके कॉन्सेप्ट में और आप इसकी हिस्ट्री में जाएंगे तो उन्नीस सौ उनचास में एक्चुअली में सार्वजनिक ग्रंथालय मैनिफेस्टो जो है वो यूनेस्को ने रिलीज किया था, इसको बनाया था और उसके बाद 1972 में इसको संशोधित किया गया। शिक्षार्थियों देखिए, ये बहुत, ये जो तिथियां हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जब भी आप कभी इस अपने कोर्स को पूरा करने के बाद किसी रिटन टेस्ट के लिए जाएंगे, इंटरव्यू के लिए जाएंगे, तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि यूनेस्को का जो मैनिफेस्टो है जो कि सार्वजनिक ग्रंथालय या पब्लिक लाइब्रेरी के लिए बनाया गया था, ये कब बना, ये कब बन के तैयार हुआ और इसका जो संशोधन है वो कब हुआ। तो उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में इफ्ला जो कि इंटरनेशनल बॉडी है, जो कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जो लाइब्रेरीज हैं उन लोगों को रिप्रेजेंट करती है, जिसको कि हम international federation of library association एवं फेडरेशन इफ्ला कह, कहते हैं, उसके सहयोग से यूनेस्को ने एक सार्वजनिक ग्रंथालय घोषणा पत्र तैयार किया उन्नीस सौ चौरानवे में, और इस घोषणा पत्र के एक्चुअली में व्यापक रूप से सभी देशों द्वारा स्वीकार किया गया जो भी यूएन के मेंबर थे। और यह सार्वजनिक ग्रंथालय के अगर आप देखेंगे इसके उद्देश्य और गतिविधियां और सेवा, इन सब के लिए जो है इस घोषणा पत्र को इस्तेमाल किया जाता है। तो देखेंगे कि इसका बेसिकली उद्देश्य क्या है, ये, ये किस लिए इसको बनाया जाता है। तो अगर आप इस चीज़ को जानना चाहेंगे कि सार्वजनिक ग्रंथालय को क्यों बनाया गया है, तो इसके लिए बहुत सारे जो तथ्य हैं इसको हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। जैसे बाल्यकाल से ही बच्चों को पाठन क्षमता तथा पाठ्य रुचि, इनकल, जिसको कि हम इंग्लिश में कहेंगे inculcating of reading habit among students, तो इसको बढ़ाने के लिए सार्वजनिक ग्रंथालय जो है इसको बनाया गया, इसको स्टेब्लिश किया गया, ये इसका एक मुख्य उद्देश्य था। इसके अलावा जो दूसरा हमारा उद्देश्य है जो सार्वजनिक ग्रंथालय का रहेगा वो है व्यक्तिगत तथा स्वयं संचालित शिक्षा के साथ साथ औपचारिक शिक्षा को भी समर्थन देना। मतलब जैसे कि अगर हम इंग्लिश टर्मिनोलॉजी को यूज़ करेंगे तो इसमें पर्सनल और जो सेल्फ लर्निंग जो है, एजुकेशन जो है उसके लिए भी हमारा सार्वजनिक ग्रंथालय का जो एक्चुअली जो बनाने का जो मकसद है वो यूज़ किया गया। इसके बाद व्यक्तिगत सार्वजनिक विकास के लिए बाल तथा युवा वर्ग के काल्पनिक तथा सार्वजनिक प्रतिभा के प्रोत्साहन करने के लिए, इसके अलावा सांस्कृतिक परंपराओं, कला प्रेम, वैज्ञानिक उपलब्धि तथा नव परिवर्तन के प्रति जागरूक करने के लिए भी सार्वजनिक ग्रंथालय को बनाया गया। आप देखेंगे इसके अलावा इसके बहुत सारे उद्देश्य हैं जो कि सार्वजनिक ग्रंथालय को बनाया जाना पड़ा। जैसे कि बहुत सारे नागरिकों को सभी प्रकार की सामुदायिक सूचनाएँ चाहिए होती हैं, तो आप नॉर्मली जो नागरिक हैं वो जो क्लोज लाइब्रेरीज हैं वहाँ नहीं जा सकती, तो सार्वजनिक ग्रंथालय को उस समय में इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो स्थानीय उद्यम है या फिर संघों तथा समहित समूह हैं, उन लोगों को पर्याप्त सूचना प्राप्त करने के लिए भी सार्वजनिक ग्रंथालय जो है उसको इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए, क्योंकि सार्वजनिक ग्रंथालय पब्लिक लाइब्रेरी है तो सभी आयु वर्ग के व्यक्ति जो हैं उनको साक्षरता संबंधी मदद देने के लिए और बाकी जो दूसरी गतिविधियां और जो योजनाएं हैं उसमें भाग लेने के लिए भी सार्वजनिक ग्रंथालय को बनाया गया है। देखिए, अगर हम संक्षेप में कहना चाहें कि सार्वजनिक ग्रंथालय होते क्या हैं, तो हम देखेंगे कि यूनेस्को ने जो अपनी पब्लिक लाइब्रेरी घोषणा पत्र को तैयार किया है उसमें जो मेन जो भूमिका जो है जो सार्वजनिक ग्रंथालय निभाते हैं या निभाने वाले हैं या निभाते हैं, ये सेवा क्षेत्र जो है वो है सूचना केंद्र। ये एज ए इंफॉर्मेशन सेंटर आपको आ, मतलब आप इसको देख सकते हैं, आप इसको स्वयं शिक्षा केंद्र की तरह देख सकते हैं। इसके अलावा आप इसको सांस्कृतिक केंद्र की तरह भी देख सकते हैं और स्थानीय सांस्कृतिक सामग्री केंद्र की तरह भी आप इसको देख सकते हैं। देखिए, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया सार्वजनिक ग्रंथालय के उद्देश्य एवं कार्य के बारे में। अब देखिए, समाज में प्रत्येक व्यक्ति को जीवन यापन और स्वयं शिक्षा प्राप्त करने में इन सब चीज़ों में सार्वजनिक ग्रंथालय का बहुत बड़ा रोल होता है। अब देखिए, जैसे कि अभी तो हमने डिस्कस किया कि सार्वजनिक ग्रंथालय होते क्या हैं, मगर क्या आपने कभी अपने घर के आसपास या आप जहाँ रहते हैं उस क्षेत्र के आसपास या अपने राज्य में देखा है कि कोई सार्वजनिक ग्रंथालय है? देखिए, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली में आप देखेंगे कि दिल्ली के अंदर दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी है जिसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं और अलग-अलग ब्रांचेस पर अगर आप अलग-अलग उसके जो जगह पे वो खुली हुई हैं, आप वहाँ जाके देखेंगे किस तरीके से जो है आम पब्लिक जो है उस लाइब्रेरी की बुक्स को, इवन आजकल तो डिजिटल मटेरियल भी वहाँ पर अवेलेबल है जिसके थ्रू आप जो है लाभान्वित हो सकते हैं। इसके अलावा पटना की एक खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी है जिसको कि एंशिएंट लाइब्रेरी, बहुत पुरानी लाइब्रेरी माना जाता है और वहाँ उसको भी जनरल पब्लिक जो है वो एक्सेस कर सकती है। इसके बाद कोनामेरा पब्लिक लाइब्रेरी है जो कि चेन्नई में अवेलेबल है और ये जो कोनामेरा पब्लिक लाइब्रेरी है चेन्नई में अवेलेबल है, ये भी एंशिएंट लिटरेचर के लिए बहुत ही फेमस है। तो ये तो हमने डिस्कस किया था पब्लिक लाइब्रेरी के बारे में। अब हम जो दूसरी तरीके की लाइब्रेरी को डिस्कस करना करने जा रहे हैं वह है शैक्षिक ग्रंथालय। और किसी भी आप जानते हैं कि किसी भी शैक्षिक संस्थान के ग्रंथालय की कितनी भूमिका होती है उस संस्थान के विकास के लिए। उसमें अगर कोई भी शैक्षिक संस्थान है तो उसकी जो रेटिंग है, उसको जो हम तुलना करते हैं, उसको जो मापते हैं, उसमें उसकी लाइब्रेरी, उसकी भूमिका को भी हम बहुत अच्छी तरीके से उसकी क्षमता को अनुरूप करते हैं। और अगर किसी शैक्षिक संस्थान की लाइब्रेरी बहुत अच्छी है, ग्रंथालय बहुत अच्छा है, तो हम ये मानते हैं कि उस महाविद उस शैक्षिक संस्थान का जो स्तर है वह बहुत ही बड़ा होता है। अब देखिए जो शैक्षिक संस्थान है इसमें चार तरह के उपभोक्ता होते हैं जो कि शिक्षा के स्तर के अनुरूप जो हैं, जो उपयोक्ताओं को सेवा प्रदान की जाती है। देखिए ये होते हैं विद्यार्थी। कौन कौन से इसमें हम इसको कह सकते हैं कि कितने कितने तरीके के यूजर्स जो हैं एक शैक्षिक संस्थान में होते हैं। देखिए पहले है विद्यार्थी होते हैं, दूसरा शिक्षा शिक्षक होते हैं, शोधार्थी होते हैं और संस्था के प्रशासनिक या व्यावसायिक कर्मचारी और अन्य तरह के कर्मचारी होते हैं। तो शैक्षिक ग्रंथालय की अगर हम बात करें तो ग्रंथालय के प्रकार के अनुसार उनके उद्देश्य, कार्य, वित्त सोर्स, योग्यता, पद और कर्मचारी को किसको की संख्या जो है वो भिन्न भिन्न होती है। और क्योंकि अलग-अलग तरीके के अलग-अलग तरीके के शिक्षक संस्थान होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं। ये अभी हम जो आगे जो है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए शिक्षक ग्रंथालय की अगर आप बात करें तो हम इनको तीन समूहों में बांट सकते हैं। पहला है विद्यालय ग्रंथालय, जहाँ जो जिसमें कि छोटे बच्चे जो होते हैं उन लोगों के लिए जो ग्रंथालय होते हैं जो कि विद्यालय के साथ जो है जुड़े होते हैं। दूसरे होते हैं महाविद्यालय ग्रंथालय, जो कि जिसको कि हम कॉलेज लाइब्रेरीज बोलते हैं, महाविद्यालय महाविद्यालय ग्रंथालय होते हैं, जहाँ पे कि बच्चों को जो कि अब हायर स्टडीज़ की तरफ जा रहे हैं स्कूल के बाद, वहाँ की सर्विसेज, वहाँ की सेवाओं के लिए जिस ग्रंथालय को बनाया जाता है। तीसरे तरीके के जो ग्रंथालय हैं वो विश्वविद्यालय ग्रंथालय हैं, जो कि यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज के नाम से जानते हैं, और ये हाई क्लास और इंटेंसिव रिसर्च के लिए इन विश्वविद्यालयों को बनाया जाता है। तो आइए सबसे पहले हम विद्यालय ग्रंथालय के बारे में डिस्कस करते हैं। एक्चुअली विद्यालयों को जो भी शिक्षा वे प्रदान करते हैं उस शिक्षा स्तर के आधार पर हमें चार समूहों में विभाजित किया जा सकता है। जैसे कि अगर आप देखेंगे विद्यालय जो है वो प्राथमिक विद्यालय होते हैं, एक मिडिल होते हैं, प्राथमिक जो है पांचवीं तक की शिक्षा वाले होते हैं, मिडिल होते हैं जो कि आठवीं तक के होते हैं, एक माध्यमिक होते हैं जो दसवीं तक होते हैं, और इसके अलावा वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय होते हैं जो कि बारहवीं तक होते हैं, और जो एक्चुअली में अपने उपयोक्ता मतलब यूजर्स की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। तो ये बेसिकली विद्यालय ग्रंथालय के बारे में हमने बताया। और इनका जो बेसिकली जो विद्यालय ग्रंथालय का जो मेन उद्देश्य होता है वो बच्चों के अंदर पुस्तकों को पढ़ने की अभिरुचि जागृत करना होता है। इसके अलावा पुस्तकों के प्रति उनका प्रेम को बढ़ाना होता है। और विद्यालय ग्रंथालय अगर आप देखेंगे तो वो बच्चों के अंदर पढ़ने में अभिरुचि की आदतों को प्रोत्साहित करना है, क्योंकि अगर बच्चे स्कूल लेवल में या फिर विद्यालय लेवल पे अगर वो पढ़ना नहीं सीख जाते, उनकी आदत में नहीं आता है, तो आगे हायर एजुकेशन के टाइम पर वो ज़्यादा एक्सेल या अच्छा नहीं कर पाते। इसलिए विद्यालय ग्रंथालय जो होते हैं उनकी जो वैल्यू है, उनका जो काम है, उनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो बहुत ही हाई होती है। तो आप देखेंगे कि विद्यालय ग्रंथालय जो है इनके बहुत सारे कार्य होते हैं, जैसे कि छात्रों एवं शिक्षकों के लिए ज्ञान प्राप्ति एवं शिक्षण हेतु उत्तम संग्रह को निर्माण करना, संग्रहित सामग्री को उचित व्यवस्थित एवं प्रदर्शन करना, कार्यात्मक भौतिक सुविधाएं जैसे भवन, फर्नीचर और उपकरण उपलब्ध कराना और योग्य प्रतिबद्ध कर्मचारियों की नियुक्ति करना।
तो आप देखेंगे जो विद्यालय होते हैं, इसमें जो लाइब्रेरीज होती हैं, विद्यालय ग्रंथालय होते हैं, इनकी जो सेवाएँ होती हैं वो भिन्न भिन्न तरह की जो सेवाएँ हैं वो प्रदान करते हैं। जैसे आगम निर्गम जिसको कि हम इशू रिटर्न कहते हैं, अध्ययन जिसको कि स्टडी एरिया के बारे में हम कह सकते हैं, इसके अलावा संदर्भ सेवा जैसे कि रेफरेंस सर्विसेज कह सकते हैं, और इसके अलावा छात्रों में पुस्तकें व अन्य पाठ्यक्रम से रिलेटेड जो भी सामग्री है उसको पढ़ाने की अभिरुचि की रुचि के उद्देश्य से उनका मार्गदर्शन व परामर्श प्रदान करना। इसके अलावा विद्यालय आप देखेंगे, आप ऐसे तो आप भारत के जिस भी क्षेत्र में होंगे आपके यहाँ स्कूल होंगे, स्कूल के विद्यालय के अंदर जो है लाइब्रेरी होगी, आप उसका एग्जांपल दे सकते हैं। बट जैसे कि आप अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली पब्लिक स्कूल की जो लाइब्रेरी है, दिल्ली पब्लिक स्कूल ग्रंथालय है, वो विद्यालय ग्रंथालय का उदाहरण है। इसके अलावा कुलाची हंसराज मॉडल स्कूल ग्रंथालय दिल्ली जो है वो एक स्कूल लाइब्रेरी का उदाहरण है। तो शिक्षार्थियों आइए अब हम जो शैक्षिक ग्रंथालय है उसके दूसरे प्रकार को डिस्कस करते हैं, जिसमें महाविद्यालय ग्रंथालय है, जिसको हम कॉलेज लाइब्रेरी के नाम से कह, के से जाना जा सकते हैं। देखिए अब देखिए महाविद्यालय स्तर पर जब स्कूल से बच्चे महाविद्यालय में आते हैं तो एक्चुअली वो एक नई चुनौती के साथ आते हैं, क्योंकि स्कूल के अंदर जो बच्चे होते हैं एक क्लास के अंदर बहुत कम होते हैं, बट महाविद्यालय में क्या होता है कि बच्चों की संख्या जो है क्लास में, युवाओं की संख्या मैं कहूँगा, युवाओं की संख्या जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उस केस में जो महाविद्यालय ग्रंथालय है, क्योंकि उसमें सेल्फ लर्निंग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। Self learning in the sense कि क्योंकि क्लास में बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, उनके ऊपर एक टीचर जो है इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते, तो ग्रंथालय की जो भूमिका है वो बढ़ जाती है और उस समय में जो है महाविद्यालय ग्रंथालय का रोल जो है वो बहुत ही ज़्यादा सामने आ जाता है। तो एक्चुअली में महाविद्यालय ग्रंथालय मतलब कॉलेज लाइब्रेरी को भी हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे जूनियर महाविद्यालय है, डिग्री महाविद्यालय है, स्नातकोत्तर महाविद्यालय है और व्यावसायिक महाविद्यालय होता है। अगर आप महाविद्यालय ग्रंथालय की बात करें तो इसके भी कुछ उद्देश्य होते हैं, जैसे कि महाविद्यालय जो कॉलेज जो लाइब्रेरी होती है, ये इसमें जो एनरोल्ड स्टूडेंट होते हैं, जो नामांकित स्टूडेंट होते हैं या फिर उनके जो शिक्षक होते हैं, उनके जो अलग-अलग तरीके के विषय होते हैं उसकी उसकी गहन जानकारी रखना और ताकि स्टूडेंट्स को क्या चाहिए वो डॉक्यूमेंट जो है वो, वो जो किताबें हैं वो उन तक पहुंचाना। इसके अलावा उच्च शिक्षा और स्वयं अध्ययन के लिए छात्रों का मार्गदर्शन करना भी महाविद्यालय ग्रंथालय के उद्देश्य होते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि विद्यालयों, सरकारी विभागों, नागरिक समस्याओं, संस्थानों, व्यवसाय प्रतिष्ठानों, व्यवसाय तथा उद्यमियों का उच्च कार्यभार संभालने के लिए भी छात्रों को तैयार करना इन महाविद्यालय ग्रंथालयों का उद्देश्य होता है। इसके अलावा आप देखेंगे छात्रों को विभिन्न व्यवसाय व्यवसाय जैसे कि विधि, लॉ के बारे में, आयुर्विज्ञान, मेडिकल के बारे में या फिर अभियांत्रिकी तथा प्रौद्योगिकी इत्यादि में प्रशिक्षित करने के लिए भी इन महाविद्यालय लाइब्रेरीज की बहुत ही बड़ी भूमिका होती है।
अगर आप महाविद्यालय ग्रंथालय की बात करें तो महाविद्यालय ग्रंथालय बहुत सारे कार्य करती है, जैसे कि शिक्षा क्या छात्रों को पढ़ने को पढ़ने के लिए, अध्ययन करने के लिए या अनुसंधान करने के लिए जो भी लिटरेचर जिस भी बुक की या जिस भी एडवांस मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है वो उसको प्रोवाइड कराते हैं। इसके अलावा कुछ भौतिक सुविधाएँ जैसे कि बैठ कर आपको पढ़ना है या फिर कुछ फर्नीचर, अच्छा फर्नीचर जिस पे आप बैठ के कंफर्टेबली पढ़ सकते हैं या फिर आपका उपकरण आदि उपलब्ध कराने के अभी ये कार्य करते हैं। इसके अलावा ग्रंथालय के अंदर संदर्भ पुस्तकों की व्यापक मतलब रेफरेंस बुक्स की जो है व्यवस्था कराना भी महाविद्यालय ग्रंथालय की एक बहुत ही बड़ी क्षेत्र प्रणाली के अंदर अंतर्गत आता है। तो अब आप देखेंगे कि महाविद्यालय जो कि कॉलेज ग्रंथालय उसकी जो सेवाएँ हैं वो बहुत ही सिंपल होता है। जो भी स्टूडेंट है उनको जो जितने भी एनरोल्ड स्टूडेंट हैं उनको आपको जो है उन, उनके सब्जेक्ट से रिलेटेड एडवांस किताबें आपको प्रोवाइड करानी है, उनको सामग्री प्रोवाइड करानी है जिससे कि सूचना, संदर्भ और कुछ रेफरेंस सर्विसेज और एसडीआई जो है एसडीआई सर्विसेज जो होते हैं यहाँ उनका रोल शुरू हो जाता है। इसके अलावा किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर नवीन पुस्तकों को प्रदर्शित करना और या फिर मल्टीमीडिया सामग्री की सूची तैयार करना ताकि स्टूडेंट्स जो हैं, छात्र जो है उनसे उनको जो अपने इंटरेस्ट से रिलेटेड चीज़ें हैं वो आसानी से मिल सके। इसके अलावा स्कूल लाइब्रेरी और विद्यालय लाइब्रेरी और महाविद्यालय लाइब्रेरी के अंदर देखिए आप देखेंगे एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस ये होता है कि इसमें रिप्रोग्राफिक सर्विसेज जो है आपको देती हैं जो कि स्कूल लाइब्रेरी में नहीं होती। इसके अलावा मल्टीमीडिया सामग्री जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके लिए इस, इसकी भी रिक्वायरमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा जो है इस महाविद्यालय ग्रंथालय में होती है। देखिए स्कूल लाइब्रेरी में जो है या विद्यालय लाइब्रेरीज के अंदर इतना ज़्यादा जो है हमें किसी समिति की या फिर किसी एक कमेटी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, बट अगर आप देखेंगे महाविद्यालय ग्रंथालय, इसमें ग्रंथालय समिति होती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। इस ग्रंथालय समिति में जो उस किसी ग्रंथालय का प्रधानाचार्य है, प्रिंसिपल है, वो उस समिति के अध्यक्ष होते हैं। उसके बाद इस समिति के अंदर लाइब्रेरियन जो है वो सदस्य जो वो एज ए सचिव, एज ए सेक्रेटरी वो इसमें काम करता है और विद्यालय के कुछ वरिष्ठ अध्यापक और कभी-कभी महाविद्यालय के बाहर के कुछ ग्रंथालय मतलब लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस के जो स्पेशलिस्ट हैं उनको रखा जाता है। और जैसे भी जितना भी रोज का जो मटेरियल आपको चाहिए होता है, जो भी किताबें उसमें प्रोक्योर करनी है, बुक्स प्रोक्योर करनी है या कौन-कौन सी सर्विसेज सेवाएँ हमें देनी है, इन सब की जो डिसीजन है वो इस ग्रंथालय समिति के लिए दिया जाता है। और कॉलेज ग्रंथालय जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उनका जो फंड है, उनके लिए जो ग्रांट है वो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन से प्राप्त होती है और कभी-कभी राज्य सरकार से भी ये अनुदान प्राप्त होता है। और इसके अलावा जो स्टूडेंट से फीस ली जाती है और छात्रों से जो जुर्माना प्राप्त किया जाता है, ये जुर्माना इसके फंडिंग के लिए लाइब्रेरी को मैनेज करने के लिए जो है इस्तेमाल की जाती है। अगर आप महाविद्यालय ग्रंथालय के उद्देश्य देखेंगे तो जैसे कि करोड़ीमल महाविद्यालय ग्रंथालय है दिल्ली, आप देखेंगे वो जो है यूनिवर्सिटी एक कॉलेज जो है महाविद्यालय करोड़ीमल उसके साथ अटैच है। इसके अलावा लक्ष्मीबाई महाविद्यालय ग्रंथालय इसका एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा जो सरकारी प्रौद्योगिकी महाविद्यालय ग्रंथालय कोयम्बटूर है वो भी इसका एक सजग उदाहरण है।
तो अब शैक्षिक ग्रंथालय में हम विश्वविद्यालय ग्रंथालय के बारे में जानेंगे। विश्वविद्यालय मतलब यूनिवर्सिटी। अब देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से ही जो यूनिवर्सिटी है उसकी डेवलपमेंट जो है बहुत तेज़ी से के साथ, देखिए आप देखेंगे अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, केंद्रीय विद्यालय जो हैं, ये भी बहुत सारे अलग अलग क्षेत्र में बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा राज्य स्तर पर भी जो है यूनिवर्सिटीज़ को बनाया जा रहा है। अब देखिए विश्वविद्यालय की जो ग्रंथालय है, इसके जो रोल है ये बहुत ही अलग तरीके से होते हैं। अगर आप देखेंगे कि विश्वविद्यालय ग्रंथालय जो है उनके लक्ष्य और उद्देश्य जो है उनको पूरा करने के लिए या उनको उसकी जो सर्विसेज है, उसके जो उद्देश्य हैं वो बहुत अलग हैं। क्योंकि विश्वविद्यालय के अंदर जब भी कोई स्टूडेंट आता है, कोई छात्र आता है, तो उसको एक स्पेशल एक स्पेशल इंफॉर्मेशन चाहिए ताकि वो सरकार या फिर उद्यम, स्वास्थ्य, अभियांत्रिकी विधि, रक्षा किसी भी समय किसी भी चीज़ पर एडवांस नॉलेज उसको चाहिए। तो जो विश्वविद्यालय ग्रंथालय है उसका जो रोल है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसकी जो सर्विसेज हैं, इसके जो कार्य हैं, ये भी बहुत ही अलग तरीके के होते हैं। तो अगर आप कार्य देखें तो जो विश्वविद्यालय ग्रंथालय है ये ज्ञान प्राप्ति के लिए शिक्षक शोध तथा प्रकाशन इत्यादि में जो है वो मदद करता है। इसके अलावा ये ग्रंथालय में संग्रहित सामग्री को पाठकों के उपयोग के लिए व्यवस्थित करता है। देखिए इसमें जो पहले वाली लाइब्रेरीज थी उसके अंदर किसी भी इंफॉर्मेशन को कन्वर्ट करके या एब्स्ट्रैक्टिंग या इंडेक्सिंग करके प्रोवाइड कराने का प्रोविज़न नहीं था, बट विश्वविद्यालय को ऐसा कराना पड़ता है, विश्वविद्यालय ग्रंथालय को ऐसा कराना पड़ता है ताकि छात्रों को जो है सटीक इंफॉर्मेशन मिल पाए। इसके अलावा आप देखेंगे कि विश्वविद्यालय ग्रंथालय जो है इसके अंदर बहुत सारी नई सेवाएं आ जाती हैं, जिसमें जैसे कि रिप्रोग्राफिक सर्विसेज आ जाती हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो है एस डी I services आ जाती है। इसके अलावा जो है पाठक शिक्षा आ जाती है। इसके अलावा प्रलेखों का आरक्षण आ जाता है। इशू रिटर्न तो होता ही है, साथ में आरक्षण जो है किताबों का भी वो भी इसमें शुरू हो जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे इसमें जो बहुत सारी नई नई तरीके की जो एडवांस एडवांस जो लिटरेचर है, जो कि एक शोधकर्ता को, एक एनरोल्ड शोधकर्ता को या फिर एक टीचर को चाहिए, वो इसमें बहुत अच्छे से जो है प्रोवाइड किया जाता है। अब देखिए जैसे कि एक महाविद्यालय में ग्रंथालय समिति होती है, विश्वविद्यालय के अंदर भी लाइब्रेरी के लिए, ग्रंथालय के लिए एक समिति बनाई जाती है, जिसके अंदर जो उस यूनिवर्सिटी का जो वाइस चांसलर होते हैं, कुलपति जिसको हम बोलते हैं, वो उसका जो चेयरमैन होते हैं या उनके द्वारा किसी को नॉमिनेट किया जाता है ताकि वो उस लाइब्रेरी जो विश्वविद्यालय ग्रंथालय समिति है उसके चेयरमैन बन पाए। इसके अलावा जो लाइब्रेरियन है वो जो है उसके सेक्रेटरी होते हैं। इसके अलावा जो सीनियर प्रोफेसर्स होते हैं, सीनियर प्रोफेसर्स जो हैं वो उस कमेटी के मेंबर होते हैं। और जैसे कि कॉलेज में जो फंडिंग है वो होती है, इसी तरीके से विश्वविद्यालय ग्रंथालय समिति की जो फंडिंग है वो भी यूजीसी के द्वारा या फिर किसी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा या फिर जो फंडिंग स्टूडेंट से एज ए फीस या फिर एज ए जुर्माना लिए जाती है उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देखिए विश्वविद्यालय ग्रंथालय के उदाहरण जो हैं, दिल्ली विश्वविद्यालय ग्रंथालय है, जवाहरलाल नेहरू मद्रास विश्वविद्यालय ग्रंथालय है। तो देखिए इस आज हमने ग्रंथालयों के प्रकार के बारे में जाना, जैसे शैक्षिक, सार्वजनिक, विशिष्ट और राष्ट्रीय पुस्तकालय होते हैं।
इसी तरीके से हमने आज शैक्षिक ग्रंथालयों के बारे में जाना, हमने आज सार्वजनिक ग्रंथालय के बारे में जाना। तो शिक्षार्थियों अब हम अगले पार्ट में हम जानेंगे, इसी पार्ट के दूसरे दूसरे हिस्से में हम जानेंगे कि किस तरीके से विशिष्ट ग्रंथालय होते हैं, उसके क्या उसको किस तरीके से बनाया जाता है, उसके क्या कार्य होते हैं, उसके क्या उद्देश्य होते हैं, और इसके अलावा राष्ट्रीय ग्रंथालय जो हैं वो क्या होते हैं और उसको किस तरीके से बनाया जाता है, उसके क्या उद्देश्य होते हैं। तो अभी इस भाग में इतना ही। नमस्ते।